होने वाले उस शख्स की जो हमारे साथ अपने ज्ञान को साझा करता है। स्वागत है प्रदीप जी आपका वापस एक बार।
सर।
सर शुरुआत करेंगे राजनीति के उन सितारों से जो कुछ समय पहले तक तय कर रहे थे कि इनका ये काम होगा, इनका ये होगा, और नाम शुरुआत कहते हैं कि उम्र दराज लोगों से करनी चाहिए, तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे उस नाम से जो एक बहुत लंबे हमसे बड़ा नाम रहा है और बहुत कुछ किया है।
जी।
मेरा पसंदीदा नाम है अमूमन किरोड़ी लाल मीणा से। आप मेरे को बताइए किरोड़ी लाल।
देखिए, किरोड़ी लाल मीणा जो है अभी कृषि मंत्री हैं Rajasthan के, और Rajasthan में जिस व्यक्ति ने पांच साल तक सड़क को गर्म रखा, ऐसा कहते हैं जब संसद खामोश हो, विधानसभाएं खामोश हो, तो सड़कें लाल करो, सड़कें गर्म करो, लोहिया का कथन था।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो उस पे अगर कोई खरे रहे तो वो किरोड़ी लाल मीणा रहे। किरोड़ी लाल मीणा पेशे से डॉक्टर हैं, एमबीबीएस हैं, और आपातकाल के समय में भी वो सक्रिय रहे थे। आदिवासी समुदाय से आते हैं। किरोड़ी लाल मीणा पब्लिक लीडर हैं, जहां खड़े होते हैं वहां से लाइन शुरू होती है।
अच्छा।
और किरोड़ी लाल मीणा ने पिछले पांच साल में अशोक गहलोत सरकार की नाक में अगर किसी ने सड़क पे दम किया तो वो किरोड़ी लाल मीणा थे। उनके समर्थकों को लगता था कि बाबा और किरोड़ी लाल मीणा सीएम बनेंगे, डिप्टी सीएम तो बनेंगे ही बनेंगे, लेकिन मंत्री पद उन्हें दिया गया। किरोड़ी लाल मीणा जो है वो विधानसभा चुनाव के दौरान इतने सक्रिय थे और इतने एक्टिव थे कि वो खुद तय कर रहे थे कि कौन जीतेगा। बाबा की डिमांड थी, क्योंकि चाहे वो वैभव गहलोत का ईडी वाला इशू हो, चाहे वो महेश जोशी पे भ्रष्टाचार वाला मामला हो जो ईडी में गया है, जिसकी जांच बड़ी एजेंसीज को दी गई है, जल जीवन मिशन में जो घोटाला हुआ है, तो किरोड़ी लाल मीणा loksabha chunav में बड़े उखड़े से नजर आए।
हम्म।
एक जगह तो नाराज हो गए, ये कोई भीड़ है क्या, रवाना हो गए, यही मेरा भाषण है। तो बाबा जो है वो मतलब एक क्लोज बीजेपी वाले व्यक्ति हैं, हालांकि वो नाराज हो गए थे, दो हज़ार नौ में निर्दलीय सांसद बने थे, एनपीपी से फिर तेरह का चुनाव लड़े। कल अपन जिक्र कर रहे थे फोन टेपिंग वाला, तो जिन्होंने दो हज़ार चौदह में मुद्दा उठाया था उसमें तीन नाम थे, एक बाबा किरोड़ी थे, एक हनुमान बेनीवाल थे और एक और थे।
बिल्कुल। हम्म।
इन तीन लोगों के फोन टेप हो रहे हैं, ऐसी बात आई थी। तो किरोड़ी लाल मीणा पक्ष विपक्ष की परवाह नहीं करते हैं, अनूठे अलहदा अंदाज के लिए जाना जाता है। लेकिन loksabha chunav में क्या किरोड़ी लाल मीणा का इफेक्ट पड़ेगा? क्योंकि उनको कल भी उनका बयान आया है कि Rajasthan में संविधान खतरे में, उसको लेके मतलब जैसा कि चार सौ सीटें आ गई तो संविधान बदल देगी बीजेपी, इस तरह का एक नैरेटिव कांग्रेस की ओर से चलाया गया है। जबकि किरोड़ी लाल मीणा को कहना पड़ रहा है एससी का जो मोर्चा है भाजपा का, कैलाश मेघवाल जो गंगानगर वाले जिसके अध्यक्ष हैं, उनको कहना पड़ा है। तो किरोड़ी लाल मीणा पार्टी के एंगल पे तो सही है, लेकिन बाबा और Kirori Meena को जो मिलना चाहिए था वो तो नहीं मिला, क्योंकि मंत्री वो पहले भी रह चुके हैं, राज्यसभा सांसद थे, और डॉक्टर साहब का जो अंदाज है वो loksabha chunav में उतना नहीं दिखा, और उनका जो ज्यादातर पूर्वी Rajasthan तक वो सिमटे रहे। उनकी डिमांड जालोर सिरोही में भी आई थी, आहोर वाले इलाके में या सिरोही के इलाके में उनका एक अच्छी पकड़ है और जैसे कि उनके समर्थक रहे पंकज मीणा 2018 में बड़ा वोट ले गए थे, बीजेपी चुनाव जीती थी, वहां कांग्रेस के सवाराम हार गए थे चुनाव जो है। वहां जो किरोड़ीलाल मीणा है वो देखते हैं कैसा अब अब डिमांड आई किरोड़ीलाल मीणा की, लेकिन गए नहीं किरोड़ीलाल मीणा। तो अब बाबा जो है वो उनकी खामोशी समझ से मतलब ज्यादा इतने एक्टिव नहीं है और उनके समर्थकों में भी एक नैराश्य भाव है और ये नैराश्य भाव जो है ले नहीं बैठे बीजेपी को दौसा सीट पे, खास करके जहां बाबा का कब्जा है, जो जयपुर ग्रामीण पे भी है उनका कब्जा, उनका अलवर में भी सीटों पे है।
हम्म। प्रभुत्व है।
तो पूर्वी Rajasthan की और ये जो ढूंढाड़ वाला इलाका है और मेवात तक भी Kirori Meena की गजब की पकड़ है, लोगों के वो काम करते हैं, लेकिन प्रभाव जो है वो इतना बड़ा नजर नहीं आया। आज एक्चुअल में हम बात कर रहे हैं कि वो नेता जो बड़े थे लेकिन इतने एक्टिव नहीं दिखे, लेकिन और वो जो तय कर रहे थे विधानसभा चुनाव तो और इस चुनाव में नए लोग कौन उभर आए उसी पे आ, मेरे हिसाब से अपन बात कर रहे हैं।
उभरा है।
जी
बात कर बिल्कुल। अच्छा आ, सर की एक बात से मुझे याद आया कि आपने बोला कि एक बार भीड़ देख के वो चले गए, बोले कि ये क्या भीड़ है। मुझे याद आया कि राजीव गांधी जब नए नए राजनीति में उतरे थे तो आंध्र प्रदेश के दौरे में प्लेन से उतरते वहां के मुख्यमंत्री बहुत सारी भीड़ लेकर आए थे और राजीव गांधी नए नए पायलट से उतरे थे, पायलट बन के आए थे, राजनीति में सीधा लैंड हुए थे।
हाँ लोग
तो उन्होंने कहा ये क्या है, इस तरीके की भीड़ में वापस चला जाऊंगा, क्योंकि एक जमाना तक वो भीड़ देखकर वापस जाना चाह रहे कि इतनी भीड़ मुझसे संभलेगी नहीं, और मुख्यमंत्री बदल दिए गए वो आगे चल के।
जी।
उसके बाद से आंध्र प्रदेश में कभी कांग्रेस आई नहीं, लेकिन इस तरह की बात थी।
जी जी
खैर अगला नाम हम बात करेंगे जो अभी है वसुन्धरा राजे की। क्या भूमिका रही वसुन्धरा राजे की, किस तरीके से हालात?
जी जी वसुन्धरा राजे अब की बार झालावाड़ से बाहर नहीं आई कहीं भी loksabha chunav, विधानसभा चुनाव में उनकी कैंपेनिंग रही थी पूरे मारवाड़ में, हाड़ौती में वसुन्धरा राजे ने कैंपेन किया प्रभावी, और बीजेपी जहां से सरकार बना रही है वो यही इलाका है।
हम्म। रही
शेखावाटी में बीजेपी को वोट नहीं है, नागौर में बीजेपी को वोट नहीं है, ज्यादा सीटें नहीं।
नहीं है,
मारवाड़ और हाड़ौती और मेवाड़ वाला इलाका है, यहाँ वसुन्धरा राजे की कैंपेन की बदौलत बीजेपी आई, इसमें कोई दो राय नहीं।
दोहरा नहीं है,
वसुन्धरा राजे खेमे के बहुत काफी विधायक जीते,
जीते बिल्कुल, ओटाराम देवासी हो गए।
ओटाराम देवासी, पुष्पेंद्र सिंह राणावत, समाराम गरासिया, इवन छगन सिंह राजपुरोहित।
हम्म, बिल्कुल।
अब खैर ज्यादातर नेता अब वो पाले से इधर आ गए, जिसमें जीवाराम भी निर्दलीय, वो वो भी वसुंधरा खेमे के हैं। ravindra singh bhati पे आरोप लगता रहा कि वो वसुन्धरा राजे के संपर्क में रहे हैं। जब उपचुनाव हुआ था वल्लभ नगर वाला, तो उसमें भी ravindra singh bhati ने उस समय रणधीर सिंह भिंडर का सपोर्ट किया था।
बिल्कुल, खबरें भी चली। हम्म।
तो वसुन्धरा राजे इस बार अपने बेटे दुष्यंत सिंह को सांसद बनाने तक ही सीमित रही है। पार्टी आलाकमान ने उनके लिए कोई भी वो तय नहीं किया सीधे तौर पे कि उनको जो है वो कोई एक बड़ा बड़ा पोर्टफोलियो या बड़ा मंच दिया जाए जिसके आधार पे कैंपेन के लिए, हालांकि वो स्टार प्रचारकों में रही हैं, लेकिन एज ए स्टार प्रचारक उनकी इतनी भूमिका नजर नहीं आई है और उनकी भूमिका नहीं नजर आना बड़ा परिणाम प्रभावित करेगा, क्योंकि वसुन्धरा राजे का एक फेस है चाह में, बीजेपी उनकी जगह अब दिया कुमारी को प्रमोट कर रही है, प्रोजेक्ट कर रही है।
हम्म हम्म। बीजेपी
देखना है दिया कुमारी की परफॉर्मेंस का रिजल्ट क्या रहता है। दिया कुमारी गई हैं कई जगह।
बहुत जगह गई है बिल्कुल।
जी जी।
अच्छा, अगला नाम मैं लेना चाहूंगा सर कि एक दो बड़े जो सेंटर के नेता भी रहे हैं, जो उनकी बात करेंगे, भूपेंद्र यादव के बारे में।
भूपेंद्र यादव खुद चुनाव लड़ रहे हैं।
हम्म इस बार
भूपेंद्र यादव देश के पर्यावरण के मंत्री हैं और हरियाणा के रहने वाले हैं, अजमेर में पढ़ाई हुई, अलवर से चुनाव लड़ रहे हैं, लेकिन वो भी अपने लोकसभा क्षेत्र से बाहर नहीं आ पाए।
नरेंद्र मोदी के खास माने जाते हैं, सीधे सवाल।
अगर उनके सामने भंवर जितेंद्र कैंडिडेट होते तो हो सकता है कि भूपेंद्र यादव भी दूसरी जगह प्रचार करने जाते, लेकिन वो अपने चुनाव क्षेत्र तक ही सिमट के रह गए और उनको कड़ी टक्कर मिली है। जो ललित यादव है मुंडावर के विधायक, उनके सामने सांसद का चुनाव लड़ रहे हैं। लिहाजा देखने वाली बात है कि क्या रिजल्ट रहता है, लेकिन भूपेंद्र यादव जो शुरू में पिछड़ रहे थे उन्होंने काफी अच्छी टक्कर दी है और चुनाव वो काफी आगे तक ले गए अपने लिए।
अच्छा, अर्जुन राम मेघवाल।
अर्जुन राम मेघवाल के साथ भी सेम स्थिति रही है, देश के विधि राज्य मंत्री हैं, पहले चरण में उनका चुनाव था। भूपेंद्र यादव सेकंड चरण में भी कहीं नजर नहीं आए, लेकिन अर्जुन मेघवाल पहले चरण का चुनाव होने के बाद सेकंड चरण में कई जगह, जैसे सिरोही में उन्होंने सभा की, सम्मेलन किया, तो अर्जुन मेघवाल पहले चरण तक घिरे रहे हैं अपने ही क्षेत्र में, अपने ही इलाके में।
अपनी ही समस्या को लेकर।
तो उनका एक बड़ा इन्फ्लुएंस है एससी वोट बैंक में, तो और एससी के सबसे बड़े नेता हैं वो Rajasthan के फिलहाल, तो उस नाते जो है वो खासा देखना बनता है कि क्या अर्जुन राम मेघवाल जो है वो चुनाव में इतनी कड़ी टक्कर पा रहे थे कि उन्हें साइड में आसपास जाने का मौका नहीं मिला।
हम्म बिल्कुल।
कुछ नेता जरूर गए, गजेंद्र सिंह एक दो बार जालोर गए, उसके अलावा वो बाहर नहीं निकल पाए। लेकिन पहले हमने देखा विधानसभा चुनाव में वो लगातार सक्रिय थे, लेकिन जो नेता खुद चुनाव लड़ रहे थे वो अपने क्षेत्र में फंसे रहे, कांग्रेस उन्हें टिकाए रखने में कामयाब रही।
चलिए, अगला नाम मेरे हिसाब से है राजेन्द्र राठौड़। राजपूतों की नाराजगी राजेन्द्र राठौड़ का।
हाँ जी, Rajendra Rathore के साथ भी है, पहले चरण में वो चूरू से बाहर नहीं निकलते हैं।
हम्म।
झुंझुनू जरूर गए थे कि जो शुभकरण चौधरी के सामने जो अशुभ संकट आ रहा है उसको दूर करने के लिए उन गए, लेकिन Rajendra Rathore को झुंझुनू के राजपूतों ने साफ कह दिया कि राठौड़ साहब आप राठौड़ी संभालिए, ये शेखावाटी का इलाका है तो हमें यहाँ रहने दीजिए।
करने के लिए
और उनकी सीधी नाराजगी शुभकरण चौधरी से है, क्योंकि शुभकरण चौधरी ने एक बयान दिया था कि राजपूत का तो दीवार पे लिखा हुआ नाम भी खराब है, फोटो भी खराब है, इस तरह की, की उन्होंने बयान दिया था। तो वो रूपाला के अलावा यहाँ जो तत्कालिक कारण यहाँ बन गया वो, तो वो अगेंस्ट शुभकरण, कर कवरअप करने के लिए राजनाथ सिंह की सभा करवाई गई, ये करवाई गई, लेकिन कांग्रेस का ये मानना है कि श्योर शॉर्ट सीट उनकी झुंझुनू है और उसमें शुभकरण चौधरी से नाराजगी, राजपूत बड़ा वोट बैंक है, ढाई लाख से अधिक वोट बैंक है, उसकी नाराजगी बड़ा कारण है कि नुकसान हो सकता है भाजपा का शुभकरण चौधरी के बयान के कारण।
कवर अप कर कर रहे हैं कहीं। हम्म।
राजेन्द्र राठौड़ आते हैं, राजेन्द्र राठौड़ चूरू में देवेंद्र झाझड़िया के लिए कैंपेन में लगे रहे और लोग ये कह रहे थे कि चूरू के लिए कहा जा रहा था कि चूरू में देवेंद्र और केंद्र में नरेंद्र, तो बीजेपी वाले नारे के बीच में के बीच में राजेंद्र, तो ये एक डायलॉग चला भी।
हम्म। लगे हुए थे लगातार। हम्म। हम्म।
तो राजेंद्र राठौड़ भी सेकंड चरण में जरूर कई जगह गए हैं, सिरोही में सभाएं की हैं जहां राजपूत समाज की नाराजगी है वगैरह तमाम चीजें, लेकिन राठौड़ जो है वो प्रतिपक्ष के नेता थे।
हम्म, बिल्कुल।
तीन फोटो थे विधानसभा चुनाव में, अगर अपन प्रभावी नेता जो अप्रभावी हुए हैं उनकी बात करें तो तीन फोटो थे विधानसभा चुनाव के कवरेज में, पूर्व मुख्यमंत्री वसुन्धरा राजे, CP Joshi प्रदेश अध्यक्ष और राजेंद्र राठौड़।
राजे।
राजेंद्र राठौड़ चूरू से बाहर नहीं निकले। CP Joshi पहले दूसरे चरण दोनों में चित्तौड़गढ़ और मेवाड़ या थोड़ा बहुत वो बागड़ में गए महेंद्रजीत मालविया के लिए, वो स्टक्ड रहे। वसुन्धरा राजे को पार्टी ने ही स्टक्ड रखा है, तो परिस्थितियां या पार्टी के कारण ये नेता जो है ये बाहर नहीं निकल पाए हैं।
अच्छा, अगला नाम है लोकसभा स्पीकर रहे ओम बिरला जी।
हाँ, ओम बिरला भी उसी तरह से स्टक्ड हो गए अपने एरिया में।
हम्म।
मजे की बात यह है कि विधानसभा चुनाव में तो ओम बिरला इतने प्रभावित थे कि लोग इनके पास टिकटों के लिए आ रहे थे। ये जितने भी नाम बता रहे हैं ना अपन, CP Joshi, राजेंद्र राठौड़, ओम बिरला, वसुन्धरा राजे, ये तय करने की भूमिका में थे कि किसे टिकट दिया जाएगा।
क्या भूमिका उस आदमी की रहेगी चुनाव में, विधानसभा के चुनाव
जी जी, पहले चरण में जब बीजेपी ने उनचालीस या तैंतालीस के आसपास टिकटें जब डिक्लेयर कर दी और पुराने नेताओं के टिकट काट दिए, तो उसके बाद जो स्थिति बनी उसके बाद वसुन्धरा राजे खेमे के लगभग सभी लोगों के टिकट रिपीट कर दिए गए।
में? हम्म, हम्म।
तो बात वो है कि आ, सारी चीज ये नेता जो है प्रहलाद गुंजल को जब टिकट नहीं मिला कोटा में, तो वो ओम बिरला के पास गए टिकट के लिए कि विधानसभा में भाई टिकट कराओ मेरा, हालांकि दोनों की बनती नहीं। ओम बिरला से मिलने के बाद उनका टिकट फाइनल होता है, टिकट फाइनल होने के बाद वो चुनाव हार जाते हैं, चुनाव हारने के बाद वो लोकसभा का टिकट पाते हैं और लोकसभा का टिकट वो ओम बिरला के खिलाफ लड़ते हैं। यही तो politics है। तो प्रहलाद गुंजल ने ओम बिरला को घेरे हुए रखा। प्रहलाद गुंजल के पास कांग्रेस का मूल वोट बैंक प्लस अपनी कास्ट का मूल वोट बैंक है।
एक, एक बहुत बड़ा उनके पास जत्था है।
एग्जैक्टली।
बिल्कुल। चलिए अगला नाम है, आ, दो वो नाम मैं आपके सामने लाऊंगा सर, जिन्हों एक समय पे बड़ा नाम है, अभी भी नाम तो है, लेकिन उन्हें दूसरे सेलिब्रिटी स्टार्स की जरूरत पड़ी अपने यहाँ प्रचार कराने के लिए।
एग्जैक्टली।
पहला नाम है इस लिस्ट में गजेंद्र सिंह शेखावत, एक बड़ा नाम राजनीति का, Rajasthan में सेंटर में नेता रहे, पंजाब के प्रभार भी संभाले चुके हैं।
जी जी जी
उसके अलावा इन्हें एक टाइम पे मुख्यमंत्री के अपने आप दावेदार भी माने जा रहे थे, तो अध्यक्ष सब कुछ, और इनको कंगना राणावत की जरूरत पड़ी है अपने जोधपुर में एक रैली कराने की।
एग्जैक्टली, प्रदेश अध्यक्ष का
किस तरीके से देख रहे हैं
ना, ये तो पिछली बार भी अमित शाह की रैली हुई थी यहाँ पे लास्ट।
अमित शाह? बिल्कुल एक बीजेपी, लेकिन एक कंगना राणावत बीजेपी से ज्यादा एक, एक सेलिब्रिटी बॉलीवुड एक्ट्रेस भी है, तो that's why मैं पूछ रहा हूँ कि
मुझे लगता है कि अमित शाह आते हैं यहाँ पे या बड़े नेता, आते जरूर, क्योंकि राहुल गांधी की रैली हुई थी, लेकिन जिस तरीके से चुनाव में थोड़ा सा मामला ये रहा तो सिटी के वोट बैंक की ओर यूथ को आकृष्ट करने के लिए, क्योंकि फर्स्ट फेज में यूथ ने वोटिंग नहीं की, तो फिर बीजेपी ने तीन बड़ी सीटें, पाली जहां के विधि राज्य मंत्री रहे हैं पीपी चौधरी अपने आप में तीसरा चुनाव लड़ रहे हैं, बड़े नेता हैं और बड़े बड़े वकील हैं, श्रेष्ठ सांसद रहे हैं, उनको भी कंगना रनौत की जरूरत पड़ी, Kailash चौधरी को भी।
हम्म। पीपी चौधरी।
तो यूथ जो है वो वोट करे, उनको अपील, उनको चुनाव में इंटरेस्ट ले, इसलिए कंगना रनौत का आना बना है यहाँ पे।
अच्छा,
बड़ी वजह यह है। और अक्सर क्या है कि जैसे बीजेपी को कई बार ये लगता है या कांग्रेस को भी लगता है कि ये सीट जो है वो निकल नहीं सकती ज्यादा, तो फिर बड़े नेता के आने से ये होता है कि इन्होंने प्रचार किया था उसके बावजूद नहीं निकली। तो कई बार ये भी होता है जैसे राहुल गांधी एक ही दौरा करते हैं, तो यह है कि Rajasthan में अगर सीटें नहीं आती तो फिर कांग्रेस ये कह सकती है कि साहब राहुल जी की सभा ही नहीं हुई थी।
कम हुई थी कैसे?
ठीक है, ठीक
अच्छा, अभी आपने जिस नाम का जिक्र, वो मेरा दूसरा नाम है Kailash Choudhary.
जी जी, कैलाश
Kailash Choudhary, कंगना, खली, खली बली हुआ है, पचीड़ है, लाठी है, लाठा है, सब है। Kailash Choudhary की भूमिका कैसे देखी आपने?
Kailash Choudhary काफी पिछड़े हैं इस चुनाव में, और चूंकि कंगना, हाँ कंगना रनावत जो है वो आई हैं यहाँ रविंद्र सिंह भाटी के खिलाफ।
सांप दाव पे मान रहे हैं। हम्म।
कंगना रनावत के खिलाफ जो चुनाव लड़ रहे हैं वो भी भाटी हैं वहां <laughs> मंडी में, तो बड़ा है, मंडी से बाड़मेर तक का उन्होंने सफर किया।
एक बड़ा है, हाँ,
और चूंकि सेलिब्रिटी प्रचारक लोग बाड़मेर में तो सभी के भीड़ उमड़ी, उम्मीदवाराम के भी आई हैं, ठीक है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
सबकी आई है, इसलिए आनंद बहुत लिया बाड़मेर की जनता ने।
चौथे नंबर पे एक प्रत्याशी और है, उनके भी बहुत भीड़ आई। तो लोग सबको कह रहे हैं ठीक है ठीक है, हम भेजेंगे किसे वो तो हम तय करेंगे।
बिल्कुल,
लेकिन यह है कि Kailash Choudhary जो स्टार प्रचारकों की सूची में है, अपना चुनाव करवा के अब स्टार प्रचारक के तौर पे जाएंगे। मैं बेंगलोर था पिछले साल आ, मार्च आ, मई में जब इलेक्शन थे, तो Kailash Choudhary वहां सबसे बड़े स्टार प्रचारक थे <laughs> और यहाँ खुद की जो है वो, हाँ, ये बड़े नेताओं के साथ हुआ है जिनकी बात हो रही है।
देखने वाली बात है, नैया पार लगाने के लिए उन्हें स्टार। बिल्कुल बिल्कुल।
जी
अच्छा, एक नाम है जिसे Rajasthan की राजनीति में वो कहते हैं गौण नहीं किया जा सकता, उसे आप चाहकर भी अनदेखा नहीं, अपनी प्रेजेंस कराई दे, चाहे अपनी स्पीच से, अपने दमखम से, किसी तरह अपने वोट से, उसका नाम है हनुमान बेनीवाल।
जी, बेनीवाल देखो चूंकि खुद चुनाव लड़ रहे थे पहले चरण में, दूसरा उनका हो गया गठबंधन कांग्रेस के साथ, जी है ना, तो हनुमान बेनीवाल क्यों निकलेंगे?
हम्म। कांग्रेस के साथ। हम्म।
उनके लिए नागौर जीतना पिछली बार बीजेपी के साथ था, इस बार कांग्रेस के साथ थे, तो हनुमान बेनीवाल तो इस वजह से कहीं निकले नहीं, ना कहीं उन्होंने अपील की।
बिल्कुल जरूरी है
लेकिन दूसरे चरण में वो निकल के गए हैं, बाड़मेर में गर्दा काट गए और वहां पे जालोर में जाके उन्होंने जरूर अशोक गहलोत के बेटे के लिए ये कहा।
प्रचार कर।
लेकिन वो जोधपुर में भी इतने एग्रेसिवली गजेंद्र सिंह के खिलाफ, तो हनुमान बेनीवाल जो है वो हवा का रुख भांप रहे होंगे कि सरकार बनती है तो आगे वगैरह, क्योंकि पार्टी चला रहे हैं,
बिल्कुल, एक बड़ी पार्टी आरएलपी चला रहे हैं, बड़ी खुद के दम।
ठीक है। इन नेताओं में अगर अपन जिक्र करें जो कांग्रेस से बीजेपी में, बीजेपी से कांग्रेस में है, तो उनके साथ संकट है कि वो इंडिविजुअल एक पॉलिटिशियन, इंडिविजुअल एक नेता है। हनुमान बेनीवाल के पास पार्टी है, पार्टी किसी से भी गठबंधन कर सकती है, किसी से कभी भी तोड़ सकती है।
पार्टी है।
तो हनुमान बेनीवाल ने तो ये किया। उसके अलावा अगर मैं बात करूं जो स्थापित नेता रहे हैं कांग्रेस के, अशोक गहलोत जो कैंपेन कमेटी के चेयरमैन थे, लेकिन ज्यादातर समय उनका जालोर में बीता।
चलो लड़के अपने लड़के
जोधपुर में करण सिंह उचियारड़ा के लोगों का मलाल है कि अशोक गहलोत अगर आते और जैसा कैंपेन वैभव के लिए किया था उसका आधा भी करते तो यहाँ स्थिति अलग होती। तो करण सिंह ने कैंपेन अपने हाथ से निकलने भी नहीं दिया, उन्होंने गजब का चुनाव लड़ा। नए नेताओं की अगर अपन बात करें, ठीक है, तो अशोक गहलोत।
उन पे आएंगे हम, जल्दी उन पर भी आएंगे।
इधर कांग्रेस में एक और नेता की बात करें तो डोटासरा विधानसभा चुनाव में जितने फेमस नहीं हुए उससे ज्यादा loksabha chunav में गर्दा काट गए। पुराने चुनाव में प्रदेश अध्यक्ष उस वक्त भी थे, इस वक्त भी हैं, लेकिन गजब का चुनाव लड़ा। गोविंद सिंह डोटासरा के नेतृत्व में उन्होंने जिस तरीके से प्रचार किया, उनकी डिमांड रही, डांस की डिमांड रही।
डांस की डिमांड रही।
उसके अलावा सचिन पायलट पूर्वी Rajasthan में रहे, सचिन पायलट जहां राहुल गांधी की सभा हुई वहां गए, लेकिन मारवाड़ में सचिन पायलट के दौरे कम हुए। बाड़मेर गए, जोधपुर गए, लेकिन जालोर नहीं गए।
नहीं आए,
वैभव गहलोत और वो एक स्कूल में पढ़े हैं, लेकिन जूनियर के प्रचार में वो गए नहीं।
नहीं आए।
उसके अलावा कांग्रेस के नेताओं का देखें तो टीकाराम जूली एक बड़ा नाम है, प्रतिपक्ष नेता, टिकट दिलाने के लिए टीकाराम जूली के यहाँ लोग जा रहे थे।
हम्म
मारवाड़ में एससी एक बड़ा वोट बैंक है, कांग्रेस का बड़ा वोट बैंक। मुझे आश्चर्य हुआ क्यों नहीं टीकाराम जूली फार्म भराने जरूर आए थे, जालोर भी आए थे, बाड़मेर भी गए थे, लेकिन एक इन्फ्लुएंसिव कैंपेन जो है वो नजर नहीं आया। लेकिन टीकाराम जूली एक बड़े नेता के तौर पे स्थापित तो हो रहे हैं कांग्रेस में निश्चित तौर पे, और बड़ी बात है कांग्रेस में जब बड़े नेता हैं वो जो विधानसभा में एक्टिव थे वो लोकसभा में भी एक्टिव रहे हैं, लेकिन भाजपा के जो बड़े नेता हैं, कांग्रेस के बड़े नेता जो एक्टिव नहीं रहे उसमें कोटा के अलावा शांति धारीवाल कहीं एक्टिव नहीं रहे, या पुराने नेताओं में जो दूसरे अगर अपन बात करें इनके अलावा जो लीडरशिप है वो भी कोई इतना खास नजर आई नहीं।
हम्म
रामेश्वर डूडी चूंकि बीमार हैं और उनकी पत्नी अभी विधायक बनी है नोखा से, तो वो अलग चीज है। लेकिन कांग्रेस में अलग तरह का, बीजेपी में कुछ नए ही बंदे निकल आए प्रचार के लिए, जैसे रिचपाल मिर्धा की डिमांड रही अलग अलग जगह, तो प्रचारकों का खेल अलग तरीके का रहा है, कई लोग नए भी निकले
अलग अलग जगह। बिल्कुल। चलिए, ये तो वो नाम थे जिन पर हमने बात की कि ये सितारे बहुत लंबे टाइम से आसमान में चमक रहे थे, दूसरों का मुस्तकबिल तय कर रहे थे, लेकिन अब खुद की बारी है। लेकिन कुछ ऐसे नाम इस loksabha chunav में उभर के आए हैं जिन्होंने Rajasthan की राजनीति में अपने प्रेजेंस मार्क कर दी। और जब मैं ये कहता
ना। मैं ये नहीं कहूंगा अपन जिस पे डिस्कस कर रहे हैं ये प्रेजेंस मार्क वाले कुछ तो उभर के आए हैं और कुछ उभारे गए हैं, इस उन पे बात कर रहे हैं अपन।
हाँ, वो बिल, बिल्कुल बिल्कुल बात करेंगे।
जी तो जी
तो उन उनमें पहला नाम मैं बाड़मेर से ही लेना चाहूंगा, रविंद्र सिंह भाटी।
जी
ये नाम अब हर किसी यंगस्टर्स की जबान पे तो है ही, याद तो हो ही चुका है।
एग्जैक्टली।
आप कैसे देख रहे हैं रविंद्र सिंह भाटी?
देखिए, बाड़मेर से चुनाव प्रचारकों में रविंद्र सिंह भाटी भी नई स्टाइल में आए और नई स्टाइल में हरीश चौधरी भी आए कांग्रेस के।
हम्म बिल्कुल। हम्म
उमेदाराम बेनीवाल भी आए आरएलपी से कांग्रेसी होके। तो रविंद्र सिंह भाटी ने उनके नाम का असर दूसरी सीटों पे हुआ है, ऐसा पहली बार देखने को मिला है। मसलन कि रविंद्र सिंह भाटी को देशद्रोह वाला जो आरोप लगा उनके ऊपर, उसका नुकसान बीजेपी को दूसरी सीटों पे निश्चित तौर पे हुआ है। वो जोधपुर देख लीजिए या जालोर सिरोही देख लीजिए, राजपूत वोट बैंक जो है उन्होंने रविंद्र सिंह भाटी से सेंटिमेंट जोड़े हैं। आप भी यूपी बिहार में रिपोर्टिंग करते रहे हैं, लोगों के फोन आते हैं कि भाई वहां क्या चल रहा है, ठीक है, तो उन्होंने, लोग कहते हैं रील वाले नेताजी, ठीक है, तो अब रील वाले सेलिब्रिटीज प्रचार के लिए आ रहे हैं, मतलब रील वालों को लाना पड़ रहा है बड़े नेताओं को।
हाँ, सबको इंटरेस्ट है। रील वाले नेताजी।
तो ये बड़ा है कि रविंद्र सिंह भाटी ने जिस तरीके से चुनाव लड़ा, जिस तरीके से डिजाइन किया, सोशल मीडिया के लिए कहा जाता है कि सोशल मीडिया आपको चुनाव नहीं जिता सकता, लेकिन सोशल मीडिया आपको चुनाव जीतते हुए दिखा सकता है, और यह दिखाना ही वो जो हवा के साथ स्विंग वाला वोटर है वो आपके पक्ष में आ जाता है और आप जीत जाते हो।
हाँ, परसेप्शन क्रिएट हो जाता है, परसेप्शन
ठीक है, परसेप्शन क्रिएट हो जाता है, सबकॉन्शियस माइंड पे चीजें फ्लोट हो जाती है।
बिल्कुल
मैंने कल भी कहा था कि बाड़मेर में महिलाएं जो 50% वोटर हैं उन पे कोई बात नहीं कर रहा, उनसे संवाद ही नहीं हुआ, उन तक कौन सा प्रचार तंत्र पहुंच रहा था। नरेंद्र मोदी जी ने कहा था मेरा राम राम कहना, लेकिन शाम को ज्यादातर लोग रासायनिक क्रिया करके घर पहुंचते हैं, तब तक वो सो जाते हैं, ठीक है, तो चर्चाएं चल नहीं पाई ज्यादा।
सो जाते बिल्कुल।
तो यह नेता जो है रविंद्र भाटी जो है वो एक नए प्रचारक के तौर पे, अगर मान लीजिए कि फ्यूचर में वो कोई पार्टी ज्वाइन करते हैं या अपनी पार्टी ज्वाइन करते हैं, तो एक इन्फ्लुएंसिव कैंपेनर के रूप में पॉलिटिकली Rajasthan में स्थापित हो सकते हैं।
चलिए अगला नाम है राहुल कस्वां, कैसे देख रहे हैं इस नाम?
हाँ, राहुल कस्वां का अब तक का जो चुनाव था वो सो सो रहे, दो चुनाव ज्यादा चर्चा में नहीं रहे। चूरू से कहा राहुल कस्वां भी एक सांसद है, 25 में से एक थे राहुल कस्वां, है ना, वन ऑब्लिक ट्वेंटी फाइव थे। लेकिन अब राहुल कस्वां इंडिविजुअली उभर के आए हैं कि उन्होंने जो चुनाव लड़ा, जिस तरीके से राजेन्द्र राठौड़ को टारगेट किया, जिस तरीके से उन्होंने जाति का जरूर उन्होंने पुट यूज किया है, लेकिन राहुल कस्वां, रविंद्र भाटी और राजकुमार रोत तीनों की राशि एक है, तीनों अलग-अलग कोनों में खड़े हैं Rajasthan के।
हम्म,
लेकिन राहुल कस्वां ने कास्ट वाला एंगल पकड़ा है, रविंद्र भाटी जो है वो कास्ट सब 36 कौम की बात कर रहे हैं, यही बात राजकुमार रोत कर रहे हैं और यही बात प्रहलाद गुंजल कर रहे हैं।
छत्तीस कौम की बात करते हैं,
ठीक है, हनुमान बेनीवाल पे जरूर आरोप है कि भाई वो एक जाति के नेता, जबकि ऐसा नहीं है। मतलब उनको जिस तरह से वोट मिलते हैं, उनका जिस तरीके से अंदाज स्पीच रहता है, तो वो मतलब वो सभी जाति वर्ग उनसे जुड़ती है।
किसानों के हक में बात करते हैं लगातार। बात बात है।
एससी वर्ग बड़ा पैमाने पे हनुमान बेनीवाल से जुड़ा।
चलिए, आपने जिस नाम का जिक्र किया राजकुमार राउत, उस पर भी थोड़ी रोशनी डाल दी।
जी, राजकुमार रोत बांसवाड़ा में उन्होंने गजब का, अब तक वो जो थे वो दलित आदिवासियों के विभागों में होने वाले काम को लेके कह रहे थे कि इन लोगों को जिस तरह से परेशान किया जाता है वो किया। शुरुआती जब राजकुमार रोत को मैंने सुनना शुरू किया 2018 से, तो लड़का ये बोलता है पहली बार विधायक बन के कि साहब एस सी का जो बजट है वो खर्च नहीं हो रहा है मेरे विधानसभा क्षेत्र में। मेरे विधानसभा क्षेत्र से वो थोड़ा सा दायरा बढ़ाते हैं, क्योंकि उस समय उनके साथ चौरासी के अलावा गढ़ी से रामप्रसाद डिंडोर भी विधायक थे।
हम्म।
तो वो ये कहते हैं कि भाई हमारा काम नहीं हो रहा है। फिर उन्होंने दायरा बढ़ाया और आदिवासियों की बात करने लगे, कंप्लीट ट्राइब की बात करने लगे और ये कहा कि एस सी के लिए जो बजट है उस बजट का क्या।
हम्म।
बजट के बाद उनके सोशल इश्यूज पे बात करने लगे कि वहां जो देशी शराब निकलती है उसका इशू है, या लोगों को जिस तरीके से उनके कब्जे हो रहे हैं वो इशू है, पट्टों का इशू है, तो वो आवाज जो है वो थोड़ी सी उन्होंने गुंजाई। फिर उसके बाद में वो अपना एरिया फैला लेते हैं। ऐसा नहीं कि सीधे ही एक बड़ी आइडियोलॉजी के साथ है, उन्होंने धीरे धीरे पिंच करके अपना एक ऑरा बनाया राजकुमार रोत ने, और बीटीपी से उनकी नहीं बनी तो उन्होंने बीटीपी को तोड़ दिया और भारत आदिवासी पार्टी छा गई। बीटीपी अब Rajasthan में लगभग खत्म है। तो राजकुमार रोत का अब जो डिमांड है, अब जो डिमांड है, क्योंकि चाहे वो उमेश मीणा हो, चाहे रा, रामप्रसाद लड़े हों, चाहे राजकुमार रोत लड़े हों, अब जो चुनाव होगा उसमें एज ए स्टार कैंपेनर होंगे ये लोग, राजकुमार रोत होंगे या रविंद्र सिंह भाटी होंगे, राहुल कस्वां होंगे।
हम्म। भाटी होंगे।
इन्हीं पे अपन इनसे बात कर रहे हैं कि इन लोगों की डिमांड, इनके स्पीचेस की डिमांड होगी।
इनकी जो ये लोग निर्णय लेंगे या फिर जो लोग बनाएंगे उसको लेकर भी लोगों
अगले अगर विधानसभा चुनाव के लिए अगर अपन देखें तो ये जो लिस्ट जिस पे अपन बात कर रहे हैं, ये नेता बीजेपी कांग्रेस भी इन नए लीडरशिप के नेता होंगे, इनको भाषण के लिए बुलाया जाएगा।
हम्म। चलिए बिल्कुल, इनकी इसी नाम पर अगला नाम है अमरा राम।
जी, अमराराम बुजुर्ग हैं, मुझे लगता है कि अभी लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं उनमें सबसे अधिक लोकसभा और विधानसभा के चुनाव किसी ने लड़े हैं तो वो अमराराम है।
हमने
ठीक है, अमराराम चार बार विधायक रह लिए दांता रामगढ़ से, कम्युनिस्ट, और बड़ा शांत तरीके से चुनाव लड़ा। चुनाव होने तक ये पता नहीं था कि अमराराम लीड कर रहे हैं, लेकिन अब लगता है कि अमराराम वहां गेम बदल सकते हैं।
ऐसा क्यों?
क्योंकि सुमेधानंद सरस्वती का जो बयान आया जाट हॉस्टल्स वाला, उसके बाद जाट वोट बैंक इनकी ओर, जिस तरह से दांतारामगढ़ और धोड़ में पोलिंग बढ़ी है, एग्रेशन दिखाया है लोगों में, तो लगता है कि आप Rajasthan में एक और कम्युनिस्ट जो है वो खेल बदल सकता है। उन्नीस सौ नब्बे में शौपत सिंह मक्कासर ने बदला था। अमराराम छियानवे से लगातार चुनाव लड़ रहे हैं, बिना अलायंस के लड़ रहे हैं, दो लाख तक वोट पहले भी लाए हैं और दो चुनावों को छोड़ दें तो हर बार अमराराम डिसाइडिंग रहे हैं।
हम्म।
तो संघर्ष करने वाले नेता हैं और अमराराम मुद्दे की बात करते हैं। कम्युनिस्ट वैसे भी थोड़ा सा टेक्निकली मुद्दों पे ही रहते हैं, ज्यादा वो जो इन्फ्लुएंसिव हो रहा है उसको ज्यादा वो लोग जी।
नहीं तवज्जो देते। चलिए अगला हम प्रहलाद गुंजल।
और अमराराम की अगर एक और बात करें कि अमराराम ये अगर चुनाव जीत जाते हैं तो फिर देखना कि कम्युनिस्टों की जो सीटें हैं, मसलन की आपका पवन दुग्गल माकपा से जहां से थे, या गंगानगर हनुमानगढ़ की भादरा सीट, चूरू जिले में भी कुछ और सीकर में भी, अब कम्युनिस्ट अपनी सीटें मांगेंगे फिर, ठीक है, वो नहीं देंगे तो आप खड़े होंगे, खड़े होंगे तो फिर ये स्टार प्रचारक होंगे वहां।
बिल्कुल वो मांगेंगे उससे।
जी।
चलिए अगला हम प्रहलाद गुंजल।
प्रहलाद गुंजल ने गजब की भूमिका निभाई है। अब अगर प्रहलाद गुंजल यहाँ चुनाव जीत जाते हैं तो एक नई चीज होगी। कांग्रेस में अब तक बड़े नेता के तौर पे, गुर्जर समाज के बड़े नेता के तौर पे, हालांकि सचिन पायलट को केवल एक समाज का नेता कहना ठीक नहीं है, लेकिन समाज का जो भाव सचिन पायलट के लिए है वो एक बड़ी चीज है कि उनके सभा में जो भीड़ आती है उसमें से अधिकांश हिस्सा वो होता है।
हम्म।
तो प्रहलाद गुंजल एक विकल्प होंगे लोगों के लिए, एग्रेशन के साथ बात करना के लिए। सचिन पायलट एग्रेशन दिखाते हैं लेकिन मुद्दों पे, मतलब वो अतिरिक्त ऊर्जा, शारीरिक ऊर्जा में बिलीव नहीं करते हैं, गांधीवादी तरीके से ये है वो। गुर्जर एक मार्शल कौम है तो वो अलग तरीके से अलग अंदाज में बात करती हैं। अशोक चांदना को कांग्रेस सरकार ने प्रोजेक्ट करने की कोशिश की उस अंदाज में, लेकिन अशोक चांदना वहां थोड़े से ज्यादा प्रभावी नजर नहीं आए। लेकिन प्रहलाद गुंजल में वो ताकत है कि अब अगर प्रहलाद गुंजल यहां से सांसद बन जाते हैं और ये जो गुर्जर एरिया है तो यहां वो एक बड़े इन्फ्लुएंसिव स्टार प्रचारक के रूप में आगे नजर आ सकते हैं।
चलिए करण सिंह उचियारा,
हाँ, करण सिंह का भी भाषण वाला और फटकारे ये आजकल चल रहा है।
मैं देख ही रहा हूँ।
तो मुझे लगता है कि जैसे इस बार चुनाव में अपन ने देखा तो एक व्यक्ति गंभीर भाषण दे रहा है, एक व्यक्ति डेमोक्रेसी पे बोल रहा है, एक व्यक्ति मोदी पे बोल रहा है, एक मोदी के खिलाफ बोल रहा है, अलग अलग बीजेपी कांग्रेस का देखें, और एक व्यक्ति एंटरटेन कर रहा है। तो प्रचारक हर तरह का चाहिए। तो अब डेवलपमेंट कब करवाएंगे, एंटरटेनमेंट तो हो रहा है, तो उसमें तो करण सिंह उचियारड़ा भी एक अच्छे प्रचारक होंगे लगता है।
अच्छा आप, अच्छा मैं करण सिंह पे और एक टिप्पणी चाहूंगा कि क्या लग रहा है फाइट में कहीं दिख रहे थे?
एग्जैक्टली करण सिंह फाइट में है, उन्होंने अच्छा चुनाव लड़ा है। अगर कांग्रेस का पूरा संगठन उनकी मदद करता, चूंकि यह सचिन पायलट के खेमे से है, अशोक गहलोत क्यों चाहेंगे, मुझे नहीं लगता कभी चाहेंगे वो।
हम्म। हम्म। कभी चाहेंगे बिल्कुल, भले वो कह रहे हैं माइक्स पे कि सब कुछ ठीक है अंदर, बाहर ठीक नहीं, बाहर खाने सब ठीक लगता है पर अंदर खाने कहीं ना कहीं तो
जी हाँ ठीक है, लेकिन अंदर कुछ ठीक नहीं है। जी जी, जैसे उनके मन में शब्द जो नाकारा, निकम्मा, नाजोगे शब्द जो थे वो सचिन पायलट के लिए दो बार निकले हैं, एक बार जयपुर में निकला, एक बार पाली में निकला। इस बार भी निकले, लेकिन इस बार उन्होंने ये शब्द गजेंद्र सिंह शेखावत के लिए कह दिए। तो अशोक गहलोत बड़े मन में उनके बड़ी चीजें हैं जो, हाँ तो लगता है कि जिस तरीके से उन्होंने ये शब्द यूज किए तो उससे जो वोटर किनारे पे था, उन पचास इक्यावन वाले पे फिफ्टी फिफ्टी था कि उन पचास यानी कि गजेंद्र सिंह की तरफ जाएं या इधर उन पचास पे जाएं, तो वो फिर गजेंद्र सिंह की ओर मोबिलाइज हुआ कि यार आप इतना पर्सनल अटैक कर रहे हैं, तो उससे दो पांच परसेंट का फर्क पड़ता है निश्चित तौर पे।
हम्म, बाहर कहीं ना कहीं कभी ना कभी तो दिखेगी। हम्म।
जब किसी के पे नेता पे पर्सनल अटैक होता है तो जो समझदार पढ़ा लिखा व्यक्ति है कि यार ये प्रभावी तो है, इसलिए इतना बड़ा नेता इस पे अटैक कर रहा है। ये एक पॉलिटिकल साइंस का थोड़ा सा एक साइकोलॉजिकल इंपैक्ट है कि आप किसी को पर्सनल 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 पिच करेंगे तो फिर आपके साथ, जैसे राहुल गांधी को लगातार पर्सनल करते गए, पर्सनल करते गए, it's okay. अब राहुल गांधी स्टेबल हैं।
बिल्कुल, एक बड़े नेता के तौर पर स्टेबल कह सकते हैं।
जी।
बाबा बालकनाथ
बाबा बालकनाथ इस बार स्टार प्रचारक बनाए गए हैं, एकमात्र स्टार प्रचारक थे विधानसभा में। और बीजेपी का जो हिंदुत्व वाला मामला है उसमें बाबा बालकनाथ जो है वो एक फिट फॉर्मेट में बैठते हैं।
पूरा फिट उसी तरह बैठते हैं।
एक्चुअली पहले वो बाबा बालकनाथ लिखते थे, अब वो योगी बालकनाथ लिख रहे हैं। तो उनको मंत्री वगैरह नहीं बनाया गया, लेकिन प्रचार के लिए वो सिरोही गए, जालोर गए। नाथ संप्रदाय की वहां बड़ी भूमिका है और लगभग कई जगह पे नाथ संप्रदाय का प्रभाव है, जैसे कि गंगानगर में है, बीकानेर में, चूरू, सीकर, ये जो इलाका है जहाँ गोरखनाथ का रहा है, हरियाणा के ही मस्तनाथ अखाड़े के वो महंत हैं, अलवर में भी उनका प्रभाव। तो बाबा बालकनाथ का सिलेक्शन एक ठीक सिलेक्शन है और वो उस नाते प्रभावी भी है। हालांकि महंत प्रतापपुरी भी एक प्रभावी संत हैं, महंत हैं, लेकिन उनका इतना बड़ा कोई वो नजर नहीं आया कि बीजेपी उनको इस तरीके से यूज करना चाह रही है।
अच्छा, एक नाम है, अब दो नाम है, सीएम डिप्यूटी सीएम।
जी
भजन लाल जी की भूमिका कैसे देख रहे हैं आप?
जी, इसमें तीन नाम कहे जा सकते हैं, डिप्टी सीएम दो है।
हाँ।
प्रेमचंद बैरवा भी पूर्वी Rajasthan में हाड़ौती में कोटा में समर्पित रहे, लेकिन अब बीजेपी इनको नया उभारने की कोशिश कर रही है। ये सभी जगह गए हैं, इन्होंने बहुत मेहनत की है, फॉर्म भरवाने से लेके सब कुछ, लेकिन इन नामों पे कोई टिप्पणी जो है ना वो करने की बजाय इस पे ये करना चाहिए कि चार तारीख को जो रिजल्ट आएगा वो इन तीन नामों पे डिपेंड करता है कि इनकी परफॉर्मेंस इन्होंने की है।
हम्म। बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि इनका नाम था। वसुन्धरा राजे ने परफॉर्म क्यों नहीं की? क्योंकि उनका नाम नहीं था।
उनका नाम नहीं था।
ठीक है, तो इन्होंने परफॉर्मेंस की है कि इन पे पूरा दारोमदार था पच्चीस सीटों का।
दिया कुमारी बेबी और हाँ बिल्कुल।
दिया कुमारी, प्रेमचंद बैरवा बराबर के डिप्टी सीएम है और भजनलाल शर्मा सीएम। तो अब इनका जो परफॉर्मेंस है वो अगर रिजल्ट ओरिएंटेड रहा है तो ये फ्यूचर के बड़े स्टार प्रचारक होंगे।
हम्म।
हालांकि ये अभी दूसरे चरणों में दूसरे प्रदेशों में भी जा रहे हैं और देखना है, क्योंकि इनका जो है वो प्रचार बीजेपी ने खुद तय किया है, प्रचार होना, प्रचार करना।
अच्छा, एक टिप्पणी में आपसे आखिर जानना चाहूंगा कि बीजेपी का अब Rajasthan में आप क्या भविष्य, इसमें नई पौध भी है, पुराने वाले भी है, इन लोगों को, कई लोगों को आराम कक्ष की तरफ ले जाया जा रहा है, सब कुछ है। आप बीजेपी का Rajasthan में क्या भविष्य देख रहे हैं?
देखिए सीटें कितनी आती चार तारीख को, क्योंकि हम जो बातें करते हैं वो वेरी क्लियरली, अपन कोई वो नहीं है सब मैं ये कह रहा हूं इतनी आएगी, ये मैंने कहा था, अपने इस चक्कर में कभी नहीं पड़ते नहीं।
हम्म।
जनता सबसे इंपॉर्टेंट है और आप उसके उसके मैंडेट को नहीं झुटला सकते कि जनता ने जो मैंडेट दिया है वो किसी तरीके से तो वो सुप्रीम है। तो चार तारीख को रिजल्ट में कौन प्रभावी रहता है इसके बाद में अगर भाजपा यहां पे सीटें ज्यादा गंवा देती तो फिर प्रभावी रहेंगी, वापस वसुन्धरा राजे की एंट्री हो सकती है। आप ये देखिए कि टोंक की सभा हुई, टोंक की सभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कहना पड़ा कंधे पे हाथ रख के भजनलाल शर्मा के लिए कि ये तो पीठ थपथपाते हैं, चुनाव के बाद ये और प्रभावी होंगे। यही उन्होंने हरियाणा में कहा था, किसके लिए? मनोहर लाल खट्टर के लिए।
खट्टर के लिए।
अगले दिन खट्टर बदल गए थे। तो <laughs> ये चीज है कि क्या इशारा था प्रधानमंत्री का। तो अभी ये क्रूशियल स्थिति में चुनाव है, कई चरणों के चुनाव बाकी हैं देश में, और देश क्या रिजल्ट देता है वो पहले तौर पे तय होगा कि इन सब का क्या बनेगा, क्या बटेगा। और देश के बाद अगर मान लीजिए देश में बीजेपी सरकार रिपीट कर लेती है तीसरी बार, तो फिर आपका रिजल्ट क्या रहा? ठीक है कि साहब आपके प्री में कितने नंबर आए, मेंस में कितने नंबर, ठीक है।
मैं कितने नंबर आए? बिल्कुल।
तो यहां बीजेपी के टोटल नंबर, यहां का 25 का एक आंकड़ा है, वो गुजरात का भी है, वो मध्य प्रदेश का है, सभी जगह बीजेपी तय करेगी कि हमने जो प्रयोग किया था। तो यह प्री बोर्ड था इस एग्जाम से पहले का Rajasthan, तो ये तीनों प्रदेश में भाजपा ने सरकार बना ली थी, जहां 18 में तीनों में ही गंवा दी थी। तो कि साहब ये हिंदी पट्टी में बीजेपी, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, Rajasthan, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, ये जो है बीजेपी का ठीक है।
गढ़ थे।
अब आप क्या करते हैं? अब आप अगर मान लीजिए वापस सरकार बनाते हैं तो बीजेपी अगर केंद्र में आती है और केंद्र में आने के बाद अगर Rajasthan में सीटें कम रही तो निश्चित तौर पे बड़े बदलाव होंगे।
भूमिका कई बदलेगी।
जैसे कि मैं आपको जालोर सिरोही का उदाहरण दूं, जालोर सिरोही में अगर प्रत्याशी नहीं जीतता है तो उससे सीधा सीधा माना जाएगा कि किस नेता का इन्फ्लुएंस कम रहा।
हम्म।
अगर देवासी वोट बैंक लुम्बाराम की ओर नहीं गया तो ओटाराम देवासी मंत्री बने रहेंगे या नहीं बने रहेंगे, क्योंकि उन पे आरोप हैं वसुन्धरा राजे खेमे का होने का।
हम्म।
और अगर वो जीत जाते हैं तो, और अगर बड़ा प्रभाव अगर ओटाराम देवासी, क्योंकि कैंपेन उन्होंने किया है, स्वास्थ्य ठीक नहीं होने के बावजूद किया है, लेकिन पॉलिटिकल परसेप्शन अलग अलग कारणों से अलग अलग वजहों से बनता है। तो इन सब का भविष्य डिपेंड करता है कि रिजल्ट क्या आएगा 4 जून को। उसके बाद अपन और विश्लेषण करेंगे।
चलिए, जैसे कि सर ने कहा कि जनता सुप्रीम होती है, कॉलेज के दिनों की एक बात से अंत करूंगा। कहा जाता था प्रोफेसर के द्वारा कि कंटेंट इज सुप्रीम. तो इसी तरीके का सुप्रीम कंटेंट देखने के लिए आपको करना है एक काम, बेल आइकन को दबाना है ताकि नए वीडियो आप तक पहुंचे। सब्सक्राइब के बटन को तुरंत दबाइए और अपना प्यार हम तक यूं ही पहुंचाते रहिए। इसी तरह thinq 360 को देखते रहिए। हम आपसे लेते हैं तब तक के लिए विदा, शुक्रिया।